ही वाट्सप गाईज क्रिटर शेर आज के इस वीडियो में आप तो यह लेकर आ गया हूँ एक काफी जादा नया चीज नया तो नहीं बोल सकते इसवे बट यहां पर एक information था मेरे तरफ से जो की हो रहा है account bands का यहां पर मैंने आप लोग दिखाया भी था अन्बैंड कैसे करना है account को यह किस की बहुत गिने चिर्ने लोगों के उपर वर्क कर रहा है सब के उपर ट्रिक नहीं है मैं यह भी बता देता हूं यह आप लोगों का account खुल जाता है इससे और बहुत लोगों का नहीं भी हो रहा है यह भी एक तरह का छोटा सा ग्लिच है मिनिकल्प के तरफ से क्योंकि यह से प्रिक्स जो होते है एक तरह का बग होता है जो कि उससे वर्क कर जाता है और यहां पर मैं आप लोगों को स्क्रिंशोर्स दिखान यह main ID है 4 billion coin भी है यहां पर आप लोगों को मुझे देखने को मिला यहां पर जो की था हमारा coins का video rewards वीडियो देखने से जो हमें coins मिलता है उसके बाद ही हम लोगों का line से आता था यह पहले भी आता था मैंने अपने last कुछ videos में भी जिकर किया था इसके बारे में यहां पर आप लोगों को यह नया चीज देखने को मिलेगा जहां पर आप लोगों मिलता champion box देखने को यह पहले कोई भी version में नहीं था अब आप लोगों के यह कौन सा version है यह version है नया वाला 4.8.0 जिसको पर मैंने video भी बनाया था यहां पर new update जो की beta में आया था and beta काफी लोगों के पास है पर फिर भी यहां पर players online इतने कम क्यों है यहां पर दिसको आप लोगों देख लिख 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 लिखावा यहां पर kona में so इतना players online कम इसलिए है क्योंकि यहां पर accounts काफी जादा banned हो रहे हैं मैंने risk लिया अपना main account इसमें open किया है जिसमें मैंने काफी जादा coin transfer क किया है बट कोई दिक्कत नहीं है मुझे यह account जो भी है मेरा personal IDB है तो भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है आप लोग के लिए मैंने main ID को open किया था जो भी हो मैंने version Samsung change कर लिया and official 4.7.7 में मैंने login कर लिया है so मैं अभी भी आप लोगों को यही कहूंगा अगर आप लोग कोई email से कर लो download official version but beta से leave मत करना क्योंकि मैंने भी यही किया है जिस Google Play ID के पास मेरा beta version था उसको मैंने phone से remove कर दिया and फिर से मैं उसे लगा लूँगा अपने install करने के बाद जैसे कि मैंने install कर लिया है अपना main version जो कि कुछ यहां पर मैं इसे अंदर रख दिता हूं क्योंकि यह official version 4.7.7 and अब मैं फिर से अपना mobile ID login कर लूँगा जो कि है मेरा beta version से beta tester है so उससे कि मेरा beta tester भी बच गया next आने वाले videos के लिए या फिर updates के लिए आप लोग बोल लो and आप लोग को भी ऐसा ही कर लेना है जो भी हो जैसा भी है अभी तक फिलाल अगर आप लोग को का ID बैंड ह है तो tension ना लो नए ID से play करना start कर दो आप कुछ भी नहीं कर सकते इसके उपर जो यह जो वाले trick है आप लोग को परफॉर्म करके check कर सकते हो अगर आप लोग खुल जाता है तो काफी जाता अच्छा बात है and अगर आपने अभी तक कोछ भी अपना mod या फिर आप लोगों न transfer नहीं किया है तो आप लोग मिनिक्लिप के website में जाके भी आप लोग support में जाके help मांग सकते हो उस वह वाले चीज़ से भी काफी लोग का ID open हो जा रहा है और कहा देना कि मैं बीटा में था इसलिए ID banned हो गया है तो उन लोग consider कर रहे हैं बीटा वाला का क्योंकि उनका झाले हैं अजार कुछ वाले हैं